Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं गिरावट के टाइम पे कौन से स्टॉक्स। जरा देखिए आज की डेट में Online Sale, Flipkart, Amazon, Myntra बहुत जगह चली हुई है, यानी कि फैशन वाले स्टॉक्स, फुटवेयर वाले स्टॉक्स, कपड़े वाले स्टॉक्स फोकस में है। यानी कि मैं कहूंगा अगर किसी सेगमेंट की हम बात कर रहे हैं, अपरल सेगमेंट की, फुटवेयर सेगमेंट की, कपड़ों के सेगमेंट की, आप कहोगे वाह। आप देखिए इस टाइम पे गिरावट चल रही है और ये स्टॉक्स हाई पे हाई बनाए जा रहे हैं। अभी लास्ट वीक भी एक वीडियो हमने इसके बारे में क्रिएट किया था, बाटा और रिलैक्सो के बारे में फोकस किया था, साथ में कुछ इंपॉर्टेंट लर्निंग्स उस वीडियो के माध्यम से आपको बताई गई थी और आपको ये भी कहा गया था कि इस सेक्टर के स्टॉक्स को समझिए, जहां पे दिख रहा है मोमेंटम वहां पे अपॉर्चुनिटी मिलती रहेगी। और फिर से आपको यही कहेंगे कि अगर मोमेंटम है तो अपॉर्चुनिटी की तरफ आपकी हाई प्रोबेबिलिटी होती है, अदरवाइज इंतजार, वेट। और इस गिरावट में फिर से रिपीट करूंगा, इस गिरावट में बहुत सारे स्टॉक्स ने इवन डेली टाइम फ्रेम पे तक मूवमेंट लूज कर दिया है, यानी कि डेली टाइम फ्रेम पे मोमेंटम लॉस हो चुका है। तो अब जो इंतजार रहेगा वो मोमेंटम का गेन का रहेगा। अगर डेली पे मोमेंटम लॉस नहीं हुआ है तो आवरली में लॉस हो चुका है, तो इंतजार रहेगा आवरली में वापस मोमेंटम का। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं फिर से रिपीट करूंगा, जब भी करेक्शन आती है तो जो बड़ी करेक्शंस आती हैं वहां पे मोमेंटम यहाँ पे लॉस होता है, इवन बड़े टाइम फ्रेम तक लॉस हो जाता है। तो उनमें जहां पे भी मोमेंटम का लॉस हुआ है वहां पे गेन होना बहुत जरूरी है। तो चलिए देखते हैं आज की डेट में बहुत इंपॉर्टेंट लर्निंग। ये स्टॉक बहुत कुछ हमें सिखाता है। आप देख सकते हो लिबर्टी शूज के, देखिए कभी भी हो अगर आपको करेक्शन में इस तरीके से double bottom kind of scenario मिल जाए और तो उसके बाद आप ध्यान रखना ये जो कंसोलिडेशन यहाँ पे बनेगी ना वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। इस तरीके से मतलब आपको पता है यहाँ पे वॉल्यूम, वॉल्यूम का गायब होना, और देखिए इस, इस राइज में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट जो पहला लेग है इस एम फॉर्मेशन का, मैं आप इसको एम फॉर्मेशन भी कह सकते हो, लेकिन आप एम डब्ल्यू फॉर्मेशन, टॉप पे हम एम फॉर्मेशन कहते हैं और यहाँ पे डब्ल्यू फॉर्मेशन जिसको आप equal top and equal bottom कहते हो। लेकिन मैंने आपको लास्ट वीडियो में भी इसके बारे में काफी चर्चा करी थी, क्योंकि ये चीजें हमको टायर इंडस्ट्री के स्टॉक में, अब ये फुटवेयर में, लिबर्टी शूज में देखने को मिला था। तो ये देखिए ये इक्वल, चाहे आप इक्वल कहो, कई बार हल्का सा ये डाउन चला जाता है यहाँ पे, और कई बार ये इस तरीके से सिचुएशन आपको दे देता है हल्का सा ऊपर, तो आप कहोगे वाह। तो ये पूरा का पूरा डब्ल्यू फॉर्मेशन बॉटम पे आपको देखने को मिलेगा, लेकिन बिल्कुल बॉटम पे फोकस नहीं, और 200 SMA का सपोर्ट, और इसके बारे में भी काफी इंपॉर्टेंट एक वीडियो क्रिएट किया था, और आप देखोगे ये इंपॉर्टेंट लेवल है 160-70 की रेंज का। और आप देखिए आज कहाँ है, सारे हाइज को टच करता हुआ 290 तक पहुंच गया ये।
रिसेंटली काफी इंपॉर्टेंट लर्निंग, यही लर्निंग आपको शेयर की गई थी। ये फुटवियर स्टॉक सितंबर 22 का ये वीडियो जहां पे हमने बाटा और रिलैक्सो के बारे में काफी जिक्र किया था, तो फिर से जिक्र करेंगे बाटा और रिलैक्सो का। ये जरा देखिए, आप कहोगे यार ये तो भागा नहीं, फुटवियर स्टॉक की आप बात कर रहे हैं भाई, ये भागा नहीं जरूर, लेकिन ये करेक्शन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है जो कि लो वॉल्यूम पे आ रही है। जैसी अभी फिलहाल क्या है, जैसे मैंने आपको कहा कि इन करेक्शंस की वजह से हमारा daily time frame momentum loss हो रहा है, तो वापस कहीं ना कहीं इसका मोमेंटम में आना जरूरी है एंट्री के लिए। तो जो अपॉर्चुनिटी बनेगी आने वाले टाइम पे वो किस तरीके की बन सकती है, देखिए जरा, नीचे बॉटम बनाया, हाई बनाया, प्रीवियस हाई भी यहाँ पे पार हुआ, तो ये करेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट हमारे लिए, और डीप आ सकती है तो और बढ़िया, लेकिन जब ये वापसी यहाँ पे होगी तो वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। बाटा की ये बात हमने करी, अब देखते हैं रिलैक्सो को जरा देखिए। रिलैक्सो कंसोलिडेट जरूर कर रहा था, लेकिन ये देख सकते हो आप 3 दिन के अंदर वापस बेस पे पहुंच चुका है लो वॉल्यूम के साथ, बहुत इंपॉर्टेंट, लेकिन 200 एसएमए से नीचे है तो इंतजार करेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट। अब देखिए श्री लेदर, ये भी वही फुटवेयर वाला सेगमेंट है जो लिबर्टी शूज दिखा रहा था, वही मोशन इसने भी दिखाया है और इसने भी आज एक बढ़िया रैली दी है आगे। अगेन बहुत दूर जा चुका है लिबर्टी शूज, क्या श्री लेदर भी टच कर पाएगा 310 का लेवल? तो बहुत मैं कहूंगा ज्यादा दूरी नहीं है, बहुत ही पास है ये टारगेट भी। खादिम की बात करेंगे, देखिए आपको कि वाह ये भी तो उसी तरीके का फॉर्मेशन दिया, देखिए ये कंसोलिडेशन। और अभी जब कुछ दिन पहले वीडियो लेके आए थे हम, तो खादिम का यहाँ पे जरा जरूर देखें, कमेंट को देखिए, सूर्य प्रताप जी का कमेंट आया था जब 5 दिन पहले ये वीडियो आया था फुटवेयर का, खादिम बिग मूव के लिए तैयारी कर रहा है, keep an eagle eye on Khadim. But देखिए ये, ये, ये जो एनालिसिस है, ये इस तरीके के एनालिसिस मैं आपको फिर से कहूंगा, ये सारी की सारी प्राइस एक्शन बेसिस पे होती है। और प्राइस एक्शन बेसिस पे जब भी एनालिसिस होती है तो वहां पे सबसे पहला जो स्टेप है वो है रिस्क मैनेजमेंट का। ये बहुत ध्यान से समझिए और बहुत ध्यान से इसको लिख लीजिए, क्योंकि प्राइस एक्शन आपको कभी भी हो बिना रिस्क मैनेजमेंट के आगे नहीं जाने देता। और आप अपने स्टॉप लॉसेस को पहले तैयार करके रखते हो, अपने मैक्स लॉसेस को पहले तैयार करके रखते हो। मैं आपको क्यों कह रहा हूं मैक्स लॉसेस, क्योंकि ये लॉसेस को डिफाइन करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर लॉसेस डिफाइंड होंगे तभी आप एग्जिट ले पाओगे, अगर आपका प्लान फेल होगा तो। क्योंकि हम बड़े टाइम फ्रेम की बात करते हैं, monthly, weekly, daily time frame, ये काफी रिलायबल टाइम फ्रेम मैं इनको कहता हूं। तो यहां पे आपके स्टॉप लॉसेस डीप हो सकते हैं, लेकिन उसके हिसाब से, आपके रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से आपका पोजीशन साइज जो है वो कम होगा।
तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसा नहीं कि भाई आपने पोजीशन साइज रख लिया बिल्कुल अनकंट्रोलेबल वाला एरिया, लेकिन वहां पे स्टॉप लॉसेस डीप होने की वजह, वजह से आपको लॉसेस का सामना करना पड़े। तो ये देख सकते हो क्या खादिम पहुंच पाएगा साढ़े तीन सौ का ये ऑल टाइम हाई का टारगेट पार कर पाएगा। देखिए लिबर्टी शूज, श्री लेदर, खादिम, बाटा, रिलैक्सो, अभी वहां पे पॉजिटिविटी का इंतजार है बाटा रिलैक्सो, क्योंकि इस गिरावट की वजह से ये नीचे गए हैं, तो उम्मीद करेंगे पॉजिटिविटी की। उसके अलावा अब बात करोगे फैशन सेगमेंट में। फैशन सेगमेंट में अभी एक कमेंट हमारे पास आया था अरविंद फैशन के ऊपर, तो ये बहुत सारे Stocks आप देख सकते हो। मैं आपको यही कहूंगा कि आपको यहीं तक नहीं रहना। देखिए जो आपको दिख रहा है वही सिचुएशन आप यहां पे देख सकते हो, कितना बढ़िया। अभी कुछ टाइम पहले इसके बारे में कमेंट भी आया था हमारे पास अरविंद फैशन के बारे में। ये देखिए रिलेट कीजिए और ये देख सकते हो आप। अब आप खुद देखिए कि आप कितने, जिन लोगों ने भी ये कमेंट किया था अरविंद फैशन के बारे में, वो खुद रिलेट कर सकते हैं इस चीज को कि आप जो एनालिसिस कर रहे हो वो गलत नहीं है, आप एनालिसिस बहुत ही सटीक कर रहे हो और अरविंद फैशन को आप इतनी जल्दी भांप पाए कि वो रैली आपको देखने को मिल रही है। इनिशियल टारगेट एरियाज, ये लेवल आपको यार वाह क्या बहुत ही बढ़िया सिचुएशन है। वॉल्यूम देख सकते हो, गायब वॉल्यूम से वॉल्यूम बढ़ने लगा है अरविंद फैशन। तो आप फैशन क्लोथ्स में यहीं तक नहीं रहिए, और भी बहुत सारे Stocks यहाँ पे हैं। आपको हमने कुछ टाइम पहले कैंपस के स्टॉक के बारे में बताया था, आप देखोगे और केवल किरण के स्टॉक को देख सकते हो। केवल किरण तो हमने बहुत टाइम पहले यहाँ पे मंथली के बेसिस पे इसको एनालाइज किया था इन एरियाज पे, देख सकते हो अब आप ये मई दो हज़ार बाईस का ये राउंड, और आप देख सकते हो कल किस तरीके से जो अभी आप लिबर्टी शूज में देख रहे हो double bottom kind of scenario जो हमने आपको पहले भी बताया था, 200 एसएमए के इर्द गिर्द आपको कभी भी किसी भी टाइम फ्रेम पे डबल बॉटम मिल जाए, 200 एसएमए की लाइन का बेस और डबल बॉटम सिनेरियो मिल जाए वहां पे, तो फिर इंतजार करना उसके बाद की जो कंसोलिडेशन जोन का होगा। तो ये कंसोलिडेशन जोन देखिए 260 और ये रैली देखिए, देख रहे हो इस पार्ट को सीधे 260 से 440 का और हल्का सा हॉल्ट यहाँ पे। अब देखिए फिर ये लेवल अगली करेक्शन कंसोलिडेशन, समझ रहे हो, 200 एसएमए बेस बना रहा और वहां पे double bottom kind of scenario. ये देखिए आप इसको डब्ल्यू फॉर्मेशन कहो, ये तीन चीजें आपको देखने को मिलेंगी इस तरीके से, हल्का डाउन हो सकता है और हल्का अप भी हो सकता है। वो कहां पे 200 एसएमए जब बेस बना रहा हो। ये बहुत ध्यान देने वाली बात है, बहुत बड़ी चीज मैं आपको बता रहा हूं। और आप देख सकते हो इसके एग्जांपल अभी रिसेंटली एक वीडियो भी हमने क्रिएट किया था, उसका एग्जांपल आपको दिखाएंगे। और केवल किरण को आप देख सकते हो कैसे रैली आई। वाइंड अप करता हूं वीडियो को और उम्मीद करता हूं वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। और अगर इन वीडियोस के माध्यम से आपको कुछ लर्निंग मिल रही है तो डेफिनेटली कमेंट के थ्रू जरूर बताएं, तभी हम भी मोटिवेट होंगे और आपके लिए और अच्छी लर्निंग्स की वीडियोस क्रिएट करते रहेंगे। Thank you, thank you for watching the video.